नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज हम इस वीडियो में जितने भी प्रश्न देखेंगे पूरे डिटेल में और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में दोस्तों। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से बहुत आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे दोस्तों। जो पीडीएफ होगा पूरे के पूरे डिटेल में लिखा होगा, यानी कि आप बाद में भी अगर उसको पढ़ोगे जब आपका पेपर होगा तब आपको सही से याद हो जाएगा। तो देखते हैं आज की वीडियो का पहला प्रश्न। राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क यानी कि एनआईआरएफ के अनुसार देश का सबसे शीर्ष उच्च शिक्षा संस्थान कौन सा है? दोस्तों ये है ऑप्शन नंबर यानी कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। इसकी जानकारी किसने दी? तो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं, कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। उन्होंने इसकी जानकारी दी, उन्होंने इस रैंकिंग को जारी किया है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इस रैंकिंग में कितने श्रेणियों में जारी किया गया? तो दस श्रेणियों में जारी किया गया। ठीक है, और आज से पहले नौ श्रेणियों में जारी किया जाता रहा है। ये पहली बार के दस श्रेणियों में जारी किया गया। तो, तो नई श्रेणी कौन सी है? तो डेंटल के क्षेत्र में ये नई श्रेणी है दोस्तों, इसको आप याद कीजिएगा कि नई श्रेणी कौन सी है। ठीक है, अब देखिए इसको सबसे पहली बार कब जारी किया गया था? तो सितंबर 2015 में इसको भारत सरकार द्वारा जारी किया गया था और तब से इसको जारी करते आ रही है भारत सरकार। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जो इसकी दस श्रेणियों में रैंकिंग जारी की गई है उसके बारे में हम देखते हैं। तो पहला दोस्तों हम जो रैंकिंग देंगे वो देखेंगे ओवरऑल। ठीक है, और इसमें जो इसको रैंकिंग दी गई है टोटल सौ नंबरों में से इसकी रैंकिंग दी गई है भारत सरकार की तरफ से। ठीक है दोस्तों, अब देखिए बहुत बड़ा ये वीडियो बन जाएगा अगर मैं आपको सारा पढ़ पढ़ के बताऊंगा तो आप इस यहाँ पे वीडियो रोकिएगा और आप सही से इसको याद कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये तो ओवरऑल हो गया। अगला कौन सा है? यूनिवर्सिटी के क्षेत्र में रैंकिंग। ठीक है, इसको आप रोकिए और याद कर लीजिए। अगला है दोस्तों इंजीनियरिंग के क्षेत्र में। नेक्स्ट है मैनेजमेंट के क्षेत्र में ये रैंकिंग जारी की गई है। अगला दोस्तों कॉलेजेस कौन कौन से हैं। ठीक है, नंबर वन पर कौन सा? Minto House Delhi, Lady Shri Ram college for women New Delhi. ऐसे दोस्तों इसको याद कीजिएगा, रोक लीजिएगा वीडियो। अगला फार्मेसी के क्षेत्र में। ओके दोस्तों, नेक्स्ट कौन सा है? तो दोस्तों मेडिकल के क्षेत्र में ये ती, तीन की बस रैंकिंग जारी की गई है। आर्किटेक्चर के क्षेत्र में तीन संस्था की रैंकिंग जारी की गई है। ठीक है, ज़्यादा जारी नहीं किया गया। और लॉ के क्षेत्र में भी तीन का ही जारी किया गया। और डेंटल के क्षेत्र में जो नया है दोस्तों इसको तो आप याद कर ही लीजिएगा क्योंकि काफ़ी अधिक बार पूछे जाने वाला है। जो नया होता है वही पूछा जाता है दोस्तों। और इसमें नंबर वन कौन है? तो Maulana Azad institute of dental science कहाँ पर है? दिल्ली में, ये नंबर वन पे है। दो नंबर पर है Manipal college of dental science Udupi, ये कितने नंबर पे है? दो नंबर पे। और अगला है डीडी वाई पाटिल विद्यापीठ पुणे, ये है तीन नंबर पे इसकी रैंकिंग दी गई है डेंटल के क्षेत्र में भारत सरकार के द्वारा दोस्तों। ओके, अगला प्रश्न, देश में युवा दिमागों को प्रज्वलित करने के लिए ऑनलाइन साइबर स्पेस प्रतियोगिता 2020 का किसके द्वारा आयोजन किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा ऑप्शन नंबर से, यानी कि इसरो के द्वारा इसका आयोजन किया जाएगा। और इसरो के बारे में दोस्तों हम डिटेल में अभी देखेंगे अगली स्लाइड में। ओके, अब देखिए दोस्तों ये क्या है ऑनलाइन साइबर स्पेस प्रतियोगिता, इसमें होगा क्या? तो जो भी विद्यार्थी एक से तीन कक्षा के बीच में पढ़ता होगा उन छात्रों को ड्राइंग प्रतियोगिता कराई जाएगी, ड्राइंग की कॉम्पिटिशन कराया जाएगा। ठीक है, अब देखिए जो चार से लेकर आठ तक के जो विद्यार्थी हैं उनको कराया जाएगा मॉडल मेकिंग कंपटीशन। ठीक है दोस्तों, और नेक्स्ट है जो विद्यार्थी नौवीं और दसवीं कक्षा में पढ़ते हैं उनको निबंधन के ऐसे लिखने का कंपटीशन कराया जाएगा। और जो विद्यार्थी ग्यारहवीं से बारहवीं कक्षा में पढ़ते हैं दोस्तों उनको हिंदी, इंग्लिश और जो भी अंतरिक्ष प्रश्नोत्तरी है दोस्तों, जो अंतरिक्ष के क्षेत्र में जो भी क्विज होता है, प्रश्न होते हैं, उनमें उनको भाग लेना होगा तथा उसके साथ में उनको जो निबंध की प्रतियोगिता है, ऐसे की प्रतियोगिता है, उसमें भी उनको भाग लेना होगा। ठीक है दोस्तों, आपने देखा। अब हम देंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसरो के बारे में दोस्तों, क्योंकि इसरो बहुत अच्छी संस्था है भारत की, इसलिए इससे प्रश्न बहुत अधिक बनते भी हैं। दोस्तों जो इसरो है इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इसका दोस्तों स्थापना कब हुआ था? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसका स्थापना हुआ था। अब देखिए एक ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है कि इसरो का जो ये प्रेजेंट टाइम जो आप लोगो देख रहे हो, इसने लोगो कब अडॉप्ट किया था? तो 2002 में इसने अपना ये लोगो अडॉप्ट किया था। ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बेंगलोर, और बेंगलोर कहाँ है? कर्नाटका में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसके प्राइमरी स्पेस पोर्ट कौन से, जहाँ से अपने अंतरिक्ष जो भी उसके कार्यक्रम है उसको अंजाम देता है। कहाँ से देता है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर तिरुवनंतपुरम, ये कहाँ है पे? थुम्बा में। ठीक है दोस्तों, थुम्बा कहाँ है? केरल में। और ये भारत का सबसे पुराना स्पेस सेंटर है दोस्तों। ठीक है, इसको आप याद कीजिएगा। ओके, अब देखिए अगर अगला कौन है जहां से ज्यादा यहाँ पे गतिविधियां होती हैं इसरो की? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा, ये है आंध्र प्रदेश में। जो दोस्तों जो मंगलयान टू भेजा गया था वो भी यहीं से भेजा गया था। इसके प्रेजेंट टाइम के चेयरमैन कौन है? तो के शिवन इसके प्रेजेंट टाइम के चेयरमैन है। ओके दोस्तों, अब देखते हैं हम अगला प्रश्न। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 में विश्व में शीर्ष संस्थान किसे चुना गया? तो चुना गया ऑप्शन नंबर यानी कि मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को चुना गया, यानी कि एमआईटी को चुना गया। यह है कहां पर? तो यह है यूएसए में दोस्तों। अब देखिए एक आप वर्ड सुन रहे होंगे क्यूएस, तो इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है क्वालिक्विली सिमोन्स दोस्तों, इसका फुल फॉर्म होता है। ठीक है, अब देखिए इसका कौन सा संस्करण, तो इसका सतारवां संस्करण जारी किया गया अब की बार। अब की बार सतारवां है, तो पहली बार कब जारी किया गया था? तो 2004 में इसको पहली बार जारी किया गया था दोस्तों। ठीक है, अब देखिए जो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है ये 9 सालों से लगातार इस रैंकिंग में नंबर वन बना हुआ है। ठीक है, अब देखिए भारत के कितने इसमें संस्थान है, तो भारत केवल तीन संस्थान चुने गए, वो भी टॉप हंड्रेड में, हंड्रेड में भी नहीं है, टू हंड्रेड में दोस्तों। अब देखिए जो इस संस्थानों को जो रैंकिंग दी जाती है उनको सौ नंबरों के हिसाब से रैंकिंग दी जाती है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए किस किस हिसाब से, तो एकेडमिक रेपुटेशन का चालीस नंबर दिया जाता है, ठीक है। एम्प्लॉयर रेपुटेशन का दस नंबर में से दिया जाता है दोस्तों, और सिटीजन्स फॉर फैकल्टी का ट्वेंटी नंबर में से दिया जाता है, ठीक है। फैकल्टी या स्टूडेंट रेशियो का दोस्तों ट्वेंटी परसेंट में से, और international facility ratio international student ratio का पाँच पाँच परसेंट में से इसकी रैंकिंग दोस्तों दी जाती है, तब इस रैंकिंग को जारी की जाती है दोस्तों। अब देखिए जो टॉप फाइव यूनिवर्सिटी हैं उनके बारे में देखेंगे, इसमें कौन सी जारी की गई हैं, तो कौन सी जारी की गई हैं, तो नंबर वन पर है Massachusetts Institute of Technology MIT, यानी कि ये यूएसए में है। और ये जब से मैंने आपको बताया कि नौ सालों से नंबर वन बनी हुई, यानी कि दो हज़ार बीस में भी नंबर वन थी, दो हज़ार इक्कीस में भी नंबर वन है, ठीक है। दो नंबर पर है स्टैंडर्ड यूनिवर्सिटी, ये कहाँ पे, ये भी यूएसए की यूनिवर्सिटी है, ये भी दो नंबर पे है, ठीक है, पिछले साल भी अब की बार भी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, ये भी यूएसए में, पिछले साल भी तीन नंबर पर, अब की बार भी तीन नंबर पर दोस्तों। अगली है कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी दोस्तों, ये चार नंबर पर अब की बार आई है, और पिछले बार कितने नंबर पर थी, तो पिछले बार दोस्तों ये पांच नंबर पर थी, ठीक है। यहाँ पे बस फेर बदल हुआ है, ठीक है। यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, ये अब की बार पांच नंबर पर है, पिछली बार चार नंबर पर दोस्तों, ठीक है, आपको याद करना होगा। अब देखिए भारत की कौन कौन सी यूनिवर्सिटी की रैंकिंग जारी की गई है उसके बारे में देखते हैं दोस्तों कि भारत का पूछा जाता है अधिक बार। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि टॉप 200 में तीन संस्थान है, तो कौन कौन से, आईआईटी बॉम्बे है, ठीक है, कितने नंबर के साथ, एक सौ बहत्तर नंबर पर है। पिछली बार कितने पे थी, तो 152 नंबर पे थी। दो नंबर पे कौन है, तो आईआईएससी बेंगलुरु, कितने नंबर पर है, तो एक सौ पचासी नंबर पर है, पिछले बार एक सौ चौरासी नंबर पे थी, ठीक है, यानी कि एक अंक का इसको नुकसान हुआ है। तीन नंबर पर है आईआईटी दिल्ली और एक सौ तिरानवे रैंकिंग के साथ, ठीक है, और पिछले साल एक सौ बयासी नंबर पर थी दोस्तों। अब देखिए टॉप 500 में कौन कौन सी हमारी इंस्टीट्यूट है भारत के, तो आईआईटी मद्रास दो सौ पचहत्तर नंबर पर, आईआईटी खड़गपुर तीन सौ चौदह नंबर पर, आईआईटी कानपुर तीन सौ पचास नंबर पर, आईआईटी रुड़की तीन सौ तिरासी नंबर पर और आईआईटी गुवाहाटी चार सौ सत्तर नंबर पर दोस्तों। कितनी हमारी भारत की जो इंस्टीट्यूट है कितना हालत खराब है, आप देख रहे हो कि टॉप हंड्रेड में भी नहीं आ पा रही है दोस्तों, ठीक है। बुजुर्ग लोगों के लिए पंचवटी योजना किस राज्य में शुरू किया गया, तो ये शुरू किया गया ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हिमाचल प्रदेश में पंचवटी योजना को शुरू किया गया। अभी इसको लॉन्च किसने किया, तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों के वरिष्ठ नागरिक यानी कि बूढ़े व्यक्तियों के लिए इसको शुरू किया। अब देखिए इसके तहत किया क्या जाएगा, तो, तो इसके तहत उनकी आवश्यकता के अनुसार पार्क बनाए जाएंगे और उद्यान बनाए जाएंगे, ठीक है। किस योजना के अंतर्गत में, तो मनरेगा के अंतर्गत में बनाए जाएंगे, यानी कि जो मनरेगा के अंतर्गत में जो जॉब दिए जा रहे हैं उनको पार्क और उद्यान बनाने का भी काम दिया जा सकता है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसमें बनाया क्या जाएगा, तो जो भी आयुर्वेदिक और औषधीय पेड़ पौधे हैं वो यहाँ पर लगाए जाएंगे, ठीक है। जो भी मनोरंजन के उपकरण रखे जाएंगे बुजुर्ग व्यक्तियों के लिए, पैदल ट्रैक बनाए जाएंगे और जो भी बुनियादी सुविधाएं होती है वो वहाँ पर रखा जाएगा, जिसमें पी, पीने का पानी हो गया, ठहरने का कोई जगह हो गया, ये सब कुछ वहाँ पर दोस्तों बनाया जाएगा। अब देखिए कितने बनाए जा रहे हैं पार्क और उद्यान, तो सौ पार्क और सौ उद्यान बनाने का लक्ष्य रखा है किसने, तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने दोस्तों, ठीक है। अब देखते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो हिमाचल प्रदेश इसकी राजधानी है कहाँ, शिमला। इसके प्रेजेंट टाइम के चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर तथा इसके गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय और इसके पार्लियामेंट सीटें कितनी, राज्यसभा की तीन और लोकसभा की चार सीटें हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखिए केंद्र शासित प्रदेश पहले था, कब बना था, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, ठीक है। राज्य कब बन गया, तो 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को ये राज्य बन गया, ठीक है। इसके राज्य पशु क्या है, हिम तेंदुआ। राजकीय पक्षी जजुराना, फूल गुलाबी बुरांस, वृक्ष हिमालयी देवदार। ओके दोस्तों, आप देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर के लिए। दर्जी नाइयों और वाशरमैन के लिए मुख्यमंत्री जगन्नाथ चेदोडु योजना कहां शुरू किया गया दोस्तों? ये शुरू किया गया ऑप्शन नंबर सी यानी कि आंध्र प्रदेश में इसको शुरू किया गया। अब देखिए दोस्तों इस योजना को लॉन्च किसने किया, तो आंध्र प्रदेश के प्रेजेंट टाइम के मुख्यमंत्री कौन दिख रहे हैं आपको, वाई एस जगन मोहन रेड्डी, उन्होंने इस योजना को शुरू किया, ठीक है। अब देखिए इस ये योजना है क्या, तो इस योजना के अंतर्गत दोस्तों जो नाई, दर्जी और वाशरमैन है उनको वित्तीय सहायता दी जाएगी, उनको कुछ पैसे दी जाएंगे, ठीक है। कितने पैसे दिए जाएंगे, तो प्रत्येक लाभार्थी को दस हजार रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी, ठीक है। कितने लोगों को दिया गया, तो जो भी साठ वर्ष से कम आयु के जो भी उद्यमी होंगे उनको टू पॉइंट फोर सेवन लाख अभ्यर्थियों को इस योजना के अंतर्गत में लाभ दिया गया दोस्तों, ठीक है। अब तक इस योजना के अंतर्गत में बयासी हजार तीन सौ सतासी जो भी धोबी हैं उनको पैसे दिए गए, प्रत्येक को दस हजार, ठीक है। अड़तीस हजार सात सौ सड़सठ नाई हैं उनको लाभ दिया गया तथा वन पॉइंट टू फाइव लाख दर्जियों को इसके थ्रू में लाभ दिया गया मुख्यमंत्री जगन्नाथ चेदोडु योजना के अंतर्गत में। किसने लॉन्च किया, तो आंध्र प्रदेश सरकार ने और वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने इसको शुरू किया है। ओके, तो हम देखते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में। दोस्तों इसकी राजधानी क्या है, तो इसकी राजधानी है अमरावती तथा इसके चीफ मिनिस्टर है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और इसके गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन तथा इसकी पार्लियामेंट सीटें हैं राज्यसभा की ग्यारह और लोकसभा की पच्चीस, ठीक है। अब दोस्तों राज्य कब बना, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को राज्य बना। किस हाई कोर्ट के अंडर में आता है, तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के अंडर में आता है और इसके प्रेजेंट टाइम के चीफ जस्टिस हैं जे के महेश्वरी। ओके, इसका राजकीय डांस है तो दोस्तों कुचिपुड़ी डांस से प्रश्न का भी पूछे जाते रहे। जानवर का है काला हिरन, पक्षी है तोता, फूल है चमेली और वृक्ष है दोस्तों नीम का पेड़। ओके, अगला प्रश्न छह नंबर के लिए, The medal of the order of Australia किसने जीता? तो ये जीता है ऑप्शन नंबर बी यानी कि शोभा शेखर ने। अब देखिए ये है कौन दोस्तों? ये एक भारतीय म्यूजिशियन है, ठीक है। और दोस्तों ये म्यूजिक के क्षेत्र में उन्नीस सौ चौरानवे में जुड़ गए थे और तब से इन्होंने बहुत अच्छा काम किया इस क्षेत्र में, और इसीलिए the medal of the order of Australia से इनको नवाजा गया है ऑस्ट्रेलिया सरकार के द्वारा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए दोस्तों हम देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट। जो ऑस्ट्रेलिया है इसकी राजधानी क्या है? कैनबरा। प्राइम मिनिस्टर है स्कॉट मॉरिसन। इसके नरेश हैं एलिजाबेथ द्वितीय तथा मुद्रा कौन चलती है? ऑस्ट्रेलियन डॉलर यहाँ पर मुद्रा चलती है दोस्तों। आपको इमेज में दिख रहा है ये है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अगला प्रश्न, किस भारतीय अमेरिकी मृदा वैज्ञानिक ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 जीता? तो ये जीता गया ऑप्शन नंबर बी यानी कि रतन लाल के द्वारा। ये है कौन? तो ये दोस्तों ये भारतीय मूल के एक अमेरिकी नागरिक है, अमेरिकी सिटीजन है, ठीक है। अब देखिए इनको पुरस्कार ये दिया क्यों गया? दोस्तों इनको पुरस्कार इसे दिया गया क्योंकि इन्होंने खाद्य उत्पादन को बढ़ाने के लिए जो मिट्टी की उर्वरता शक्ति है दोस्तों उसको भी बढ़ाने के लिए बहुत अच्छे परिशोध किए, बहुत अच्छे दोस्तों काम किए, और इसके साथ में जो प्राकृतिक संसाधन है उसका भी संरक्षण किया, उसका भी कम उपयोग किया जा सकता है और अच्छा उपज लिया जा सकता है मिट्टी की गुणवत्ता को बनाए रखते हुए दोस्तों, और इसी के लिए उनको ये पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है। अब देखिए इनको कितनी राशि दी गई, तो 2.5 लाख डॉलर की राशि दी गई दोस्तों इस पुरस्कार के अंतर्गत में, ठीक है। अब देखते हैं हम अगला प्रश्न, World day against child labour कब मनाया जाता है? दोस्तों ये हर साल मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी यानी कि 12 जून को। मनाने का उद्देश्य क्या है? तो चाइल्ड लेबर से जुड़े हुए दो भी दुष्परिणाम होते हैं दोस्तों, उससे जागरूकता पैदा करने के लिए इसको हर साल मनाया जाता है, ठीक है। मनाता कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की आईएलओ इसको हर साल मनाता है, और आईएलओ का मतलब होगा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसको हर साल मनाता है, ठीक है दोस्तों। कितने देशों में मनाया जाता है? तो लगभग लगभग 100 देशों में मनाया जाता रहा है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार पूरे विश्व में एक सौ बावन मिलियन बच्चे हैं जो बाल श्रम से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और जो बहत्तर मिलियन बच्चे हैं वो बहुत खतरनाक काम करते हैं, जिससे उनकी जान भी बहुत ज़्यादा मात्रा में चली जाती रही है, ठीक है। इसको पहली बार कब मनाया गया था? तो इसको पहली बार 2002 में मनाया गया था और तब से अब तक इसको मनाया जाता रहा है हर साल दोस्तों, ठीक है। अब देखते हैं हम अगला प्रश्न, जल जीवन मिशन के अंतर्गत 1280 करोड़ रुपए किस राज्य को जारी किया गया? तो ये जारी किया गया ऑप्शन नंबर बी यानी कि मध्य प्रदेश सरकार को जल जीवन मिशन के अंतर्गत में 1280 करोड़ रुपए जारी किया गया। अब देखिए दोस्तों ये मिशन है क्या, तो जैसे मैंने आपको दोस्तों पिछले वीडियो में बताया, काफी दिनों से इसको हम बताते आ रहे हैं कि ये मिशन है ग्रामीण क्षेत्रों में नल के माध्यम से प्रत्येक परिवारों को, ठीक है, स्वच्छ जल पहुंचाना इसका लक्ष्य है। कब तक लक्ष्य रखा गया था? 2024 तक पहुंचा देना है दोस्तों, ठीक है। इसको लॉन्च किसने किया था? तो 2019 में भारत के प्रेजेंट टाइम के प्रधानमंत्री श्री दामोदर दास नरेंद्र मोदी ने इसको लॉन्च किया था, ठीक है दोस्तों। और इसके अंतर्गत में कितनी राशि दी गई है, तो बारह सौ अस्सी करोड़ रुपए मध्य प्रदेश को दिया गया है, ठीक है। ये ग्रामीण क्षेत्र की योजना है दोस्तों, आप याद कीजिएगा। अगला प्रश्न है दस नंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। महाराष्ट्र कैबिनेट ने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया? तो उन्होंने नाम बदल कर दिया ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, यानी कि आपसे इसका नाम हो जाएगा पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय का दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसको मंजूरी किसने दी, तो महाराष्ट्र कैबिनेट ने। इसकी अध्यक्षता किसने की, तो इसकी अध्यक्षता की महाराष्ट्र कैबिनेट के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसको नाम बदलने की आवश्यकता क्यों पड़ी, तो नाम बदलने की दोस्तों आवश्यकता इसलिए पड़ी कि महाराष्ट्र में 3 जून को आपको पता होगा कि निसर्ग नाम का एक चक्रवाती तूफान आया था, ठीक है। अब देखिए इसमें कोई भी मौसम से जुड़ा हुआ, कोई भी जलवायु परिवर्तन जुड़ा हुआ कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, तो इसको सही पहचान नहीं मिल पाई इस मंत्रालय को कि, ठीक है, तो इसीलिए इसका नाम बदलने की आवश्यकता पड़ी, ठीक है। अब देखिए जो पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है वो किसके पास है दोस्तों, ये मंत्रालय आदित्य ठाकरे के पास, ठीक है। और आदित्य ठाकरे किस पार्टी के विधायक है, तो शिवसेना पार्टी के ये विधायक हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखिए पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय जो मंत्रालय है ये किस किसी और राज्य में भी इसी नाम से चलता है। कौन कौन से राज्यों में, तो गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और कई ऐसे राज्य जहां पर इसी नाम से इसको जाना जाता रहा है, ठीक है। अब हम देखेंगे जो हमने कल के वीडियो में प्रश्न पूछा था, क्या पूछा था कि बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता ऋषि कपूर 30 अप्रैल 2020 को उनका निधन हो गया, ठीक है। उनका निक नेम क्या था, यानी कि उनको घर पर किस नाम से बुलाते, उनको प्यार से किस नाम से बुलाया जाता था दोस्तों, बुलाया जाता था ऑप्शन नंबर यानी कि चिंटू के नाम से, ठीक है। अब देखिए दोस्तों काफी लोगों ने इसमें काफी डिटेल में मैं जवाब दिया, इसलिए मैं आपका धन्यवाद व्यक्त करूंगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों किसका सही सही जवाब दिया, उनका नाम है विजय कुमार, श्याम सिंह, मयूरी भारद्वाज, रितेश दुबे, एजुकेशन क्लास, अमित मलिक, कुणाल कुमार सिंह और बकलोल बाबा। इन सब दोस्तों ने पूरा सही से जवाब दिया है दोस्तों, ठीक है। अब हम देंगे आज का प्रश्न क्या है, भारतीय बजट पारदर्शिता और जवाबदेही के मामले में किस स्थान पर है भारत, यानी कि अब की बार ये जो रैंकिंग जारी की गई थी इसमें कौन से नंबर पर भारत को रखा गया है दोस्तों, ठीक है। आपको जितना ही पता होगा पूरे डिटेल में और दोस्तों आप बताइएगा, ठीक है। मैं आपको कल बताऊंगा एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में, ठीक है। इसका जवाब कहाँ देना आपको कमेंट में देना, जैसे आप देते आते रहे हो, ठीक है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक दोस्तों पहुंचाएं, कहाँ पहुंचाएं, जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप है वहाँ पे इसको शेयर करना है, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो ये वीडियो को लाइक कीजिएगा तथा अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल बटन अवश्य दबाइएगा, ठीक है। अपना और अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, धन्यवाद।